एक्जक्ट यह वो जगे होती है जहां पर सारुक खान यहां पर और सल्मान खान करनरजुन यहां पर खड़े बैठे होते हैं यही वह लोकेशन थी जो करनरजुन का जो सीम फिल्माय गया है सारुकान और जोली बर यहाँ ओके जा रहे हुते हैं पें लाला यहां खड़ा होता है दुर्जन सिंग यहां पर होता है दुर्जन सिंग का मुँझ इधर होता है तो लाला को वह उपर दिखाई देते हैं, ठीग है, वहां पे करनरजुन, सारूख जी लुस्त, से ख़गाई देते हैं दूसरों एक सीन यहां पर पक्रपकई दॉड़कर दिखाई तरफ लाला गभानोंक्ति आते हैं कि गाजर के गाजर नहीं है कि मूली क्या मूली नहीं है तो मैंने करण अरजुन मूवी की उस सूटिंग लोकेशन पर करन अरजुन मूवी के वारे में तो आप सभी जानते होंगे 1995 में आई सूपर डूपर हिट मूवी करन अरजुन का एक सीन यहां पर फिल्म आया गया था जब सारुक खान अपने गाउं में वापस आते हैं तो जौनी रिवर के साथ बैठ कर इस पुलिया के उपर होके बैल गाड़ी बैठ कर जा रहे होते हैं जैसा कि आप इस सीन में भी सकते हैं जो पीछे की तरफ पहाड़ है यही पहाड होता है जब वो सीन में जा रहे होते हैं तो पीछे की तरफ यह सीन इस पहाड़ को भी देखके आप मैच कर सकते हैं है यह वही सूटिंग लोकेशन है जो करन अरजुन मूवी में फिल्माई गई थी और मैं आपको एक राजिस्थान अलवर के जिले में ही सूट हुई थी तो हम इस वीडियो में जानेंगे उससे जुड़े और वी सूटिक लोकेशनों के बारे में फिलाल तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये वही सूटिक लोकेशन है जहां पर करन अरजिन मुवी का ये वाला सीन सूट हुआ था करन अरजिन मुवी तो जरूर देखी होगी उसमें एक सीन था जब सारुखान मां मां कहके चिलाता हुआ आता है उपर से वहां पर वहां से आते हैं यह वह मंदिर है जहां पर करन अरजिन मुवी के कुछ सीन से लिए गए थे जिए देख पा रहे हैं आप उपर वहां से सारुखान उतर के आते हैं और मैं आपका यह कहां पर पक्का लगाओंगा या फिर थोड़ा हो सकता है वीडियो भी लगा दूं उसी सीन का तो आपको पता चल जाएगा प्रौपर तरीके से कि वह मंदिर यह था जो के मौजूद है के अंदर और इस मंदिर के लेफ्ट में ही आप देखेंगे जब तो वहां दिखता है दूर पहाड़ों के उपर अजबगर फोर्ट जो के भानगर के बिलकुल आगे पड़ता है सुमसान है खंडर हो चगा पूरा फोर्ट है जो और बिलकुल बीच वीच पहाड़ियों के बीच में मौजूद है अजबगर का फोर्ट है जो और यह है रोनात जी का मंदिर फिलाल मंदिर बंद है तो अंदर जाके तो मैं आपको दर्शन करा नहीं पाऊंगा पर आपको बता जरूर दिया है कि यहां पे हुई थी कर नर्जनी मुवी की सूटिंग अजूर दोस्तों मैं आ रखा हूं बिलवारी गाउं में जैसे का मेरे पिछे देख पा रहे हैं यह वही पवन्चकी है जब सारुखान जोडी लीवर के साथ अपने गाउं में आते हैं तो सबसे पहले जब गाउं में एंट्री लेते तो उन्हें दिखाई देती है यह कि आज भी वैसी की वैसी बने हुई है मैं इस वक्त मौझूद हूँ बिलवारी गाउं के अंदर और जिस चौक पर मैं खड़ा हुआ हूं यह वह चौक है जब उसके साले समसेर सिंग नार सिंग जब देख लेते हैं करणर रजुन को फिर ठाकुर को दुर्जन सिंग को ब देखा है तो गामवाले सब मना कर देते हैं कि हमने नहीं देखा तो लाला जो होता है लाला यहां खड़ा होता है दुर्जन सिंग यहां पर होता है दुर्जन सिंग का मौ इधर होता है तो लाला को वह उपर दिखाई देते हैं यह पीछे की तर बैक में स्कूल है इसकूल तो यह जो है पूरा का पूरा चौक मैं आपके दिखवा देता हूं एक बार यह पूरा चौक वही चौक है यहां पर सुटिंग हुई थी कर नरुजिन मूबी की और पूरी स्टार कास्ट यहां पर आ रखी थी उस वक्त में यह सारी बिल्डिंग है अब उस टेंप पर उननी प्रॉपर लोकेशन यह है और हम यहां से आगे चलेंगे करण अर्जुन के घर पर जहां पर रहा करते थे और चूडी लेकर बाग के आते हैं अपने मां के पास में चलता हूं करन अर्जुन के घर की तरफ करन अरजन का घर यह हैं आपने मूवीं में देखा होगा कि जब दोलके आते हैं já जब दोलके आते हैं तो गली में से आते हैं और यहां indem जाते हैं और एक सिम यहाँ पर था कि यहां पहर दोलों एक बांट्री हो चुकिए तो यह वो घर है और यहां पर आजवाब एक सीन यहां पर था कि जब लाला जी आते हैं कहते हुए कि बहुरा नी बहुरा नी बहुरा नी कहते हुए दोड़के आते हैं यहां पर इस घर की तरफ वह सीन वहीं से लाला यहां पर आते हैं और यहां पर राखी जी स से बात करते हैं वाग के यह घर है उस टेम पर यहां पर मुवी जब सूट की गई होगी तो यह जो माकान मालक हैं उन्हीं को पता होगा कि क्या कुछ होने में रेंट दिया था नौ दिन की सूटिंग यहां पर हुई थी आया मैं आपको अंदर से दिखाता हूं कैसा बना तो यहां पर ना यहां पर चूला लगाए वह थे ताव सपे यहां पर इल्म ऐसे WE यह वो घर है जहां पर कर्म नरजुन मूवी की सूटिंग हुई थी और अब मैं यहां से आगे आपको ले के जाओंगा आप चाहें तो सीन के मताबिक किसे मिला सकते हैं इसके बाद आपको एक और घर मौजुद है जो के घर के पीछे की तरफ है वहां मैं आपको लेके चलता सुटिंग हुई है लोकेशन यहां पर आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि आज भी यहां के घरों की जो मकाना है मकान किस तरीके बने हुए यहां किस तरीके के मकान बने हुए सब कफिलम को बने कई-उसाल होगे पर आज भी कुछ बढ़ा नहीं गाओं के अदर यह दे मुनीम जी का घर जहांपे एक सीन यह था मुनीम जी कहते हैं और यहां पर लंब होजाते बैठ जाते हैं तो इस तरीके सीन था जो से इस घर में सूट हुआ था तो यह था अलवर्ग में मौझूद विराटनेगर से आगे बिलवाडी गाओं को अगर च्छा लगाओ ऊए इस वीडियो को लैक से ज्यादा मूवी कई बाहर नहीं मुंभाई मनः सुर्फ और सिर्फ अलवर के तीन चार गाउं के अंदरी कम्प्लेट हुई थी